स्टूडेंट ऑफ क्लास सिक्स्थ आज हम पढ़ेंगे हिंदी का चैप्टर एट ऐसे ऐसे। कहानी में मोहन एक विद्यार्थी है, दीनानाथ एक पड़ोसी, माँ मोहन की माँ है, पिता मोहन के पिता और मास्टर मोहन के मास्टर जी है। इस कहानी में चैप्टर बड़ा है, इसलिए मैं आपको शॉर्ट में बहुत अच्छी तरीके से समझाऊँगा कि मोहन आठ नौ साल का बालक है। वह अपने कमरे में सख्त तख्त पर लेटा हुआ बार बार पेट को पकड़कर कर्रा रहा है। उसकी माँ गर्म पानी की बोतल से उसके पेट की सिकाई कर रही है। पिताजी डॉक्टर को बुला चुके हैं। उन्होंने मोहन की माँ को बताया कि इसने एक केला और एक संतरा खाया था। दफ्तर से बस अड्डे पर ठीक ठाक आया, पर बस अड्डे पर कहने लगा कि पेट में कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। तब से बार बार पूछने पर बस ऐसी ही बात कहता है कि कुछ ऐसे ऐसे हो रहा है। माँ कहती है कि यह कोई बीमारी तो नहीं। माँ ने उसी हींग, चूर्ण, पीपरमेंट, फिटकड़ी दे दी है। तभी डॉक्टर का फ़ोन आता है। पिताजी उनको मोहन के विषय में बताते हैं। डॉक्टर पाँच मिनट में <clears throat> आने के बाद कहता है। इसी बीच पड़ोसी दीनानाथ आते हैं और कहते हैं कि मोहन का तो बड़ा चंचल लड़का है। तभी वैद्य जी आते हैं, वह नाड़ी दबाकर देखते हैं और वात का प्रकोप तथा कब्ज बताकर दवाइयाँ देने की बात करते हैं। कुछ देर में डॉक्टर आ जाता है, जब जीभ देखकर बदहजमी की बात बताता है और दवा भेजने की बात करता है। इसी बीच पड़ोसन आकर कुछ नई नई बीमारियों की चर्चा करती है। तभी मोहन के मास्टर जी आते हैं और मोहन का हालचाल पूछते हैं। वे कहते हैं कि कल तो तुम्हें स्कूल भी जाना है, आना है, तुम्हारे बिना क्लास सुनी सुनी रहेगी। माँ मास्टर जी को मोहन की ऐसे ऐसे वाली बीमारी के विषय में बताती है। मास्टर जी समझ जाते हैं कि इसने छुट्टियों का काम नहीं किया है, इसीलिए ये क्या कर रहा है, छुट्टियों की बहानेबाजी कर रहा है। <clears throat> वे मोहन को दो दिन की छुट्टी और देकर काम पूरा करके स्कूल आने की बात करते हैं। तो हमारे चैप्टर का नाम भी क्या था, ऐसे ऐसे। तो मोहन क्यों कर रहा था ये सब? क्योंकि उसे छुट्टी चाहिए थी। यह बात सुनकर माँ ठगी सी रह गई, मतलब कि उसको ऐसा लगा कि यार ये ऐसा कैसे कर सकता है। इसी बीच पिताजी दवा की शीशी लेकर आते हैं और सारी बात सुनते ही दवा की शीशी उनके हाथ से गिरकर टूट जाती है और सब हंसने लगते हैं। <laughs> क्यों? क्योंकि वो कहती है ना, ऐसे ऐसे वाली बीमारी हो गई है। तो ये थी हमारी कहानी। और इस कहानी के जो लेखक थे उनका नाम था विष्णु प्रभाकर।
तो ये हमारी कहानी होती है ख़त्म। बहुत अच्छी सी स्टोरी थी। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you.